तो फाइनली मैं आचोका होगा करनी वीडियो के साथ आए आए मैं होस्ट अलोन बात्षाण आप देखर होगे वीडियो के एपडेट गी तो आज की वीडियो हने वाली हमारे सबसे जाधा प्रीफायर के प्लेयर सेर्च कर रहा है इसना है वह है प्रीफायर पैन इंडिया मल वीडियो अच्छी लेकर लाइक ज़रूर से कर देना इस वीडियो के सेर भी कर देना अपने ज़्यादा दोस्तों साथ शेयर कर पाँ ठीक है तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो सबसे पहली बात अगर किसी को लग रहा है कि ये कहानी जितना भी ये खिचड़ी मची है ये अभी से है तो ऐसा कुछ नहीं ठीक है ये खिचड़ी बहुत टाइम से पक रही थी व्याट अब ये पक के जो है कोगर फटे या अब क्या कैसे हुआ सारा कुछ बता था हू देखो सबसे पहले PUBG वालों की तरब से गरने Free Fire पर केस ठोका गया केस क्या था केस था कि अपनी जो Free Fire है वो काफी सारी चीज़ें कापी करती है PUBG की ठीक है तो ये बात मैं कहीं ने कहीं मानता हूँ मैं भी एक Free Fire प्लेयर हूँ लेकिन हाँ ये बात सच है कि Free Fire ने काफी सारी ये इसमें involved है और इसे जो है मतलब जो भी punishment या जो भी इनका जुर्माना बगरा होता है वो फिलाल हाई लेबल की चीज़ें तो वो किया जया ठीक है ये कोड तक गया ठीक है उसके बाद क्या हुआ फ्री पर जी वालों ने ये क्या किया आप स्टोर और गूगल प्लेयर इ अपन से शॉरी फ्रीफेर प्लेयर इस्टर पर से गाया हो खोने सीके प्लेयर पर से अप्लेयर पर से गाया होगा और अर्सी से में अपने से मैं ना तो कोई में दर्प गरना पर्टनर प्रोग्राम में नहीं में कोई बड़ी इक साट है हां जो मैं एक प्लेयर की तरह मतलब आप लोग वह प्लेयर हो मैं भी एक प्लेयर हूं कुसकी तरह बोश्च तो आगे बढ़ाते हैं तो हाँ फिर कहाणी पहुंची कहाँ पर प्लेश्टोर भी इस केस में आ गया और अपिस्टोर भी ठीक है उसके बाद क्या हुआ यह फ्रीफायर कायब हो गया अब फ्रीफायर कायब हुआ गिल्चिस के बजाए से मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रही होंगी फ्रीफायर से काफी प्रॉब्लम हुई जितने भी यूजर एटल किसम से खेल लेता है वह अपना गेम लोगी नहीं कर पा रहा थे उनके में नेटवर कनेक्शन इरन नाम का जो है जो फीडबैक बग आ रहा था ठीक है तो हाँ बग आ रहा था यह कि हाँ प्रीफायर जो है एटल किसम स लगोर्मेंट आफ इंडिया करी तरफ से की समय जो है जो की अपना फ्रीफायर इसे जो है बैंट कर दिया अब ये बैं तो हुआ है नप हो सकता है लेकिन ऐसा समझे लो कि कि फ्रिफायर इंडिया से कभी नहीं जा सकता मतलब कि पर्मानिट कभी नहीं जाएगा गरना फ्रिफायर बैन हुआ क्योंकि उसके चाइना में 25% मतलब उसके अंदर जो है चाइना के कुछ लोग जो है उन्होंने 25% फ्रेयर मार्केट जो है अपना ले रखा है मतलब 25% की हि इसके बहुत सक्क्त खलाफ है इसी वजह सारी आप जो है अब इसके बाद कहानी आगे बढ़ती है अब बढ़ती है सीधे फ्रिफायर पर क्या करेगा ठीक है तो देखो यह मैं प्लेयर की तरफ से बता रहा हूं कि फ्रिफायर इंडिया से नहीं जा सकता पहली बात इंडि इसको जरूर जरूर छोड़ देगा ठीक है इसके 25 परशन जो शेयर है वो यह बापस कर देगा यह कुछ भी अपना शॉलूशन निकालेगा लेकिन यह इंडिया में रहेगा इंडिया जितने भी गवर्मेंट आफ इंडिया इसके लिए रूल बनाएगा वो सारे मानेगा मजबूरी में मानना पड़ेगा क्योंकि पहली बाद इसका फैन बेस इंडिया में बहुत तकड़ा है बहुत सारे इसके कट्तर फैन है जो कि मलब नौ साल की अर्डेंस भी बोली जाती है फिलार वो सारी बाते हलाग है बढ़ है इसका पैसा मतलब इंकम बहुत होती इंड पपजी महिनों नहीं साथ एक साल के लगवक हो गया फिलाल मैंको कंफर्म नहीं है बढ़ पपजी काफी जाधा टाइम के लिए पहन हुआ उसके बाद नाम चेंज किया गया बीजी एमाई हो गया उसके बाद उसका जो रेड कलर का ब्लेड होता है वो ग्रीन कलर में हो गय है तो आयोब यार इस पूरी कहानी में समझ में आएगा कि क्या कहां पर कैसे हुआ फिलाल अभी भी बहुत सारे क्वेश्चन है जो कि फ्रीफायर की तरफ से या पपजी की तरफ से या किसी भी कवर्मेंट ऑफ हिंडिया मतलब कहीं से भी क्लियर नहीं हुआ है सबसे पहल प्राप्लम हुई नेटवर कनेक्शन इरर हुआ मतलब काफी सारे ऐसे क्वेश्चन है कि अभी भी फ्रीफायर ओफिशल तरफ से जब कन्फर्मेशन आएगा तभी उसके आंसर मिलेंगे फिलाल जितना एक प्लेयर के साथ से मुझसे हो सका मैंने आपको समझाया आई हो वी